नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 8 दिसंबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। राज्य के स्कूली वाहनों की होगी जांच, 15 MVI की बनाई गई टीम। CM Nitish ने की हर खेत तक सिंचाई का पानी निश्चय योजना की समीक्षा। बिहार कैडर के सभी आईएएस अफसर दे संपत्ति का ब्यौरा, राज्य सरकार का निर्देश। Pankaj Tripathi की फिल्म कड़क सिंह आज ओटीटी पर बिखेरेगी जलवा। मिचौंग तूफान ने बदला बिहार का मौसम। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। ESIC में senior resident पदों पर निकली भर्ती। कर्मचारी राज्य बीमा निगम यानी कि ESIC की ओर से senior resident के 115 रिक्त पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए योग्यता रखते हैं वह इस भर्ती में शामिल होने के लिए 14 दिसंबर 2023 को वॉक इन इंटरव्यू में जा सकते हैं। बता दें कि इस दौरान अभ्यर्थी अपने साथ अपना दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ एवं सभी आवश्यक दस्तावेज की सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपी एवं ओरिजिनल दस्तावेज जरूर रख लें। वहीं अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो इस भर्ती में शामिल होने के लिए अभ्यर्थी ने मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से संबंधित क्षेत्र में डिप्लोमा, पीजी, डीएनबी आदि किया होना चाहिए। इसके साथ ही इंटरव्यू की तिथि 14 दिसंबर 2023 को अभ्यर्थी ने 45 वर्ष की उम्र प्राप्त न की हो। हालांकि आयु सीमा में छूट नियमानुसार प्रदान की जाएगी। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए H T T P S colon slash slash W W W dot E S I C dot G O V dot in slash पर जारी किए गए नोटिफिकेशन को जाकर देख सकते हैं। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे Samrat Ashoka International Convention Centre के बारे में। Samrat Ashoka Convention Center उत्तरी गांधी मैदान मार्ग patna बिहार का एक कन्वेंशन सेंटर है। केंद्र की आधारशिला 8 फरवरी 2014 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा रखी गई थी। Samrat Ashoka Convention Center में तीन प्रमुख इमारतें हैं। पहला बापू सभागार, 5000 बैठने की क्षमता वाला सभागार। दूसरा 800 क्षमता वाला ज्ञान भवन, व्याख्यान थिएटर, बहुउद्देशीय हॉल और विभिन्न क्षमताओं के अन्य सम्मेलन हॉल और तीसरा सभ्यता द्वार। Samrat Ashoka International Convention Centre अप्रैल 2017 तक पूरा हो गया था और इसमें ज्ञान भवन, बापू सभागार, बहुउद्देशीय hall, plenary hall, basement parking के साथ मॉड्यूलर मीटिंग रूम, सभ्य पार्क के साथ सभ्यता द्वार और फूड प्लाजा है। फरवरी 2018 में सम्राट अशोक कन्वेंशन केंद्र patna ने भारत में सर्वश्रेष्ठ निर्माण परियोजनाओं के लिए 10वां सीआईडीसी विश्वकर्मा उपलब्धि पुरस्कार जीता। patna में हाल के निर्माण वास्तुकला मानक को बढ़ा रहे हैं और अशोक कन्वेंशन सेंटर की स्थापना से यहां का एक प्रमुख स्थान बन गया है। राज्य के स्कूली वाहनों की होगी जांच, 15 MVI की बनाई गई टीम। बिहार सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा राज्य के सभी जिला परिवहन पदाधिकारी को निर्देश देते हुए कहा गया है कि राज्य के विभिन्न स्कूलों में परिचालित स्कूली वाहनों की जांच की जाएगी, जिसमें स्कूली वाहनों की permit, fitness, pollution insurance, speed governor, VLTD इत्यादि मानकों की जांच की जाएगी। ऐसे में अगर जांच में कमी पाई जाती है तो उन पर कार्रवाई की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह निर्णय परिवहन सचिव संजय कुमार अग्रवाल के द्वारा स्कूली बच्चों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए लिया गया है। इसी कड़ी में बिहार की राजधानी patna में स्कूली वाहनों की जांच करने के लिए 15 MVI की टीम का गठन किया गया है, जो यह सुनिश्चित करेगी कि स्कूली वाहनों में कोई कमी नहीं है और सभी निर्दिष्ट मानकों का पालन किया जा रहा। मालूम हो कि जांच के दौरान वाहन में कोई कमी पाए जाने पर जुर्माना लगाते हुए विधि सम्मत कार्रवाई की जाएगी। बिहार को मिली छह खेलों के लिए National School Games की मेजबानी। एक तरफ जहां बिहार सरकार और बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के द्वारा संयुक्त रूप से बिहार के खेल प्रतिभाओं को आगे बढ़ाने का काम किया जा रहा, तो वहीं दूसरी ओर इसी कड़ी में अब बिहार को छह खेलों के लिए नेशनल गेम्स की मेजबानी भी मिल गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी बिहार राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन संकरन के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि इस राष्ट्रीय स्कूल गेम्स की शुरुआत पच्चीस दिसंबर से होगी, जो कि अगले वर्ष फरवरी महीने तक चलेगी। मालूम हो कि बिहार को जिन छह खेलों के लिए National School Games की मेजबानी मिली है, उनमें football, cricket, athletics, sepak takraw, weightlifting और शतरंज के नाम शामिल है, जिसमें से फुटबॉल की शुरुआत 25 दिसंबर को होगी, जो कि 29 दिसंबर तक चलेगी। वहीं एथलेटिक्स की शुरुआत 2 जनवरी से होगी, जो कि 7 जनवरी तक चलेगी। सेपक टाकरा की शुरुआत 3 जनवरी से होगी, जो कि 7 जनवरी तक चलेगी। क्रिकेट की शुरुआत 16 जनवरी से होगी, जो कि 23 फरवरी तक चलेगी। वेट लिफ्टिंग की शुरुआत 13 जनवरी से होगी, जो कि 16 जनवरी तक चलेगी और शतरंज की शुरुआत 6 फरवरी से होगी, जो कि 10 फरवरी तक चलेगी। ऐसे में इस खेल में शामिल होने वाले खिलाड़ी जो patna आएंगे, खेल प्राधिकरण की तरफ से रहना, खाना और आने जाने की तमाम व्यवस्था की जाएगी। CM Nitish ने की हर खेत तक सिंचाई का पानी निश्चय योजना की समीक्षा। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सात निश्चय दो के तहत हर खेत तक सिंचाई का पानी निश्चय योजना की समीक्षा की गई, जिसमें CM Nitish के द्वारा हर खेत तक सिंचाई का पानी निश्चय योजना को तेजी से पूर्ण करने का निर्देश दिया गया ताकि किसानों को सिंचाई में सहूलियत हो। इसके साथ ही हर खेत तक सिंचाई का पानी निश्चय योजना से संबंध विभाग अपने अपने विभागों की योजनाओं की समीक्षा करें, तेजी से पूर्ण करें। उन्होंने कहा कि हर घर तक नल का जल पहुंचाया गया है ताकि लोगों को शुद्ध जल मिलता रहे। हर खेत तक सिंचाई के लिए पानी पहुंचने से किसानों को कृषि कार्य में काफी सुविधा होगी। जल संसाधन क्षेत्र में वृद्धि के लिए जो योजना बनाई गई है उस पर तेजी से काम करें। पहाड़ी के तलहटी क्षेत्रों में भी जल संचयन क्षेत्र को विकसित करें और भू जल स्तर को मेंटेन रखने और पर्यावरण को बढ़ावा देने के लिए भी कई कार्य किए गए हैं, उन कार्यों की सतत निगरानी करते रहे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह समीक्षा बैठक एक अने मार्ग स्थित संकल्प में किया गया, जिसमें मंत्री विजेंद्र प्रसाद यादव, विजय कुमार चौधरी, संजय कुमार झा, श्रवण कुमार समेत कई गणमान्य लोग मौजूद रहे। 9 दिसंबर को बिहार में यहां मिल रहा रोजगार। अगर आप रोजगार की तलाश में हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार के गया में 9 दिसंबर को रोजगार मेला का आयोजन होने वाला है, जिसमें जोमैटो और पेटीएम के लिए 50 पदों पर बहाली की जाएगी। मालूम हो कि रोजगार मेला गया के अवर प्रादेशिक नियोजनालय के द्वारा मानपुर प्रखंड परिसर स्थित ब्लॉक स्किल डेवलपमेंट सेंटर में आयोजित किया जा रहा, जो कि एक दिवसीय है। ऐसे में वो लोग जो इस रोजगार मेला में भाग लेने के इच्छुक है, वह आयोजन स्थल पर अपना biodata, Aadhaar card, PAN card, संबंध शैक्षणिक प्रमाण पत्र, अंक पत्र, पासपोर्ट साइज के दो रंगीन फोटो लेकर 9 दिसंबर 2023 को पहुंच जाएं। वहीं अभ्यर्थियों के पास बाइक और ड्राइविंग लाइसेंस होना अनिवार्य है। इसके अलावा इस भर्ती में भाग लेने वाले इच्छुक अभ्यर्थी का एनसीएस पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होना भी अनिवार्य है। बता दें कि जॉब कैंप बिल्कुल मुफ्त है। हालांकि जोमैटो में काम करने वाले अभ्यर्थियों को दो सौ पचास रुपए का शुल्क लगेगा, क्योंकि उन्हें कंपनी की ओर से टी शर्ट और बैग दिए जाएंगे। Pankaj Tripathi की फिल्म कड़क सिंह आज ओटीटी पर बिखेरेगी जलवा। बिहार के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता में से एक Pankaj Tripathi की फिल्म कड़क सिंह आज यानी कि 8 दिसंबर 2023 को जी पाँच पर स्ट्रीम होने वाली है। बता दें कि इस फिल्म का निर्देशन अनिरुद्ध रॉय के द्वारा किया गया है। वहीं इस फिल्म में Pankaj Tripathi के अलावा जया अहसान, संजना सांघी, परेश पाहुजा जैसे कलाकार भी शामिल हैं। मालूम हो कि फिल्म कड़क सिंह थ्रिलर विषय पर बनी हुई है और इस फिल्म में Pankaj Tripathi का किरदार बेहद ही चुनौतीपूर्ण है। अपने इस अनुभव के बारे में Pankaj Tripathi द्वारा बताते हुए कहा गया कि इस फिल्म को बनाना बेहद ही कठिन रहा। इस फिल्म पर और भी काम करने की जरूरत थी क्योंकि ये अलग कंटेंट है। हालांकि इन्हें उम्मीद है कि ये फिल्म जैसी भी बनी है अच्छी है और इसे दर्शकों का खूब प्यार मिलेगा। 9 दिसंबर से भागलपुर रेलखंड की दो जोड़ी ट्रेनें रहेंगी रद्द। मुराराई चतरा के बीच तीसरी लाइन बनाने को लेकर प्री नॉन इंटरलॉकिंग कार्यों के कारण ट्रैफिक और पावर ब्लॉक लिया गया है। इस काम के चलते भागलपुर रेलखंड को दो जोड़ी ट्रेनों को 9 दिसंबर से 13 दिनों के लिए निरस्त कर दिया गया है। बता दें कि रेलवे के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार ट्रेन संख्या एक तीन शून्य तीन एक अप हावड़ा जयनगर एक्सप्रेस 9 दिसंबर से 21 तारीख, एक तीन शून्य तीन दो डाउन जयनगर हावड़ा एक्सप्रेस 10 दिसंबर से 22 तारीख तक, एक तीन शून्य दो तीन अप हावड़ा गया 9 दिसंबर से 21 तारीख और एक तीन शून्य दो चार डाउन गया हावड़ा 10 से 22 दिसंबर तक निरस्त की गई है। इसी के साथ 16 दिसंबर को ट्रेन नंबर एक तीन चार दो पाँच मालदा सूरत एक्सप्रेस अपने निर्धारित समय से दो घंटे की देरी से दोपहर दो पच्चीस पर मालदा से खुलेगी। एआई वॉइस क्लोनिंग की मदद से हो रही ठगी से ऐसे रहे सावधान। इन दिनों साइबर अपराध से जुड़ी घटनाओं में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। इसी कड़ी में कई साइबर अपराधियों के द्वारा एआई वॉइस क्लोनिंग की मदद से भी ठगी को अंजाम दिया जा रहा, जिससे कि हमें काफी सावधान रहने की जरूरत है। बता दें किस तरह के कॉल से स्कैमर्स आपके दोस्त, रिश्तेदार, माता पिता या भाई बहन की आवाज को क्लोन करके आपको कॉल करते हैं और मुसीबत में फंसे होने का झांसा देकर पैसे ऐंठने की कोशिश करते हैं। इसलिए इस तरह की किसी भी स्थिति में रुकिए और जल्दबाजी में पैसे ट्रांसफर मत कीजिए। बता दें कि अगर आपको कभी इस तरह की कॉल आती है तो आपको पैनिक कर दे तो सीधे अपने संबंधी को उसके नंबर पर कॉल करें या फिर उसके परिचित व्यक्ति को कॉल करें और पूरे मामले को वेरीफाई करें और उसके बाद ही सोच समझकर कोई कदम उठाएं। बता दें कि आप साइबर क्राइम से जुड़ी कोई भी सूचना H T T P S colon slash slash cyber crime dot G O V dot in slash या हेल्पलाइन नंबर एक नौ तीन शून्य पर कॉल कर संपर्क कर सकते हैं। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे ताबिश खैर के बारे में। ताबिश खैर एक भारतीय अंग्रेजी लेखक और अंग्रेजी विभाग आरहुस विश्वविद्यालय डेनमार्क में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। उनकी पुस्तकों में बाबू फिक्शंस, the bus stopped, जिसे एनकोर अवार्ड के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था, और the thing about thugs शामिल है, जिसे डीएससी पुरस्कार सहित कई पुरस्कारों के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। उनकी कविता बर्ड्स ऑफ नॉर्थ यूरोप ने उन्नीस में आयोजित छठी पोएट्री सोसाइटी अखिल भारतीय कविता प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार जीता। 2022 में उन्होंने एक नया विज्ञान कथा उपन्यास the body by the shore प्रकाशित किया। ताबिश खैर को उन्नीस सौ पंचानवे में आयोजित छठी पोएट्री सोसाइटी इंडिया प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार हांगकांग के बैप्टिस्ट विश्वविद्यालय से रचनात्मक लेखन के लिए मानद फेलोशिप, नई दिल्ली के विश्वविद्यालयों में फेलोशिप सहित सम्मान और पुरस्कार प्राप्त हुए हैं। उनका उपन्यास द थिंग अबाउट ठग्स 2010 की गर्मियों में हार्पर कॉलिंस द्वारा प्रकाशित किया गया था और the Hindu best fiction award के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया था। दक्षिण एशियाई साहित्य 2012 के लिए डीएससी पुरस्कार और मैन एशियन साहित्य पुरस्कार। ताबिश खैर की रचनाओं का विभिन्न भाषाओं में अनुवाद किया गया है। बिहार में दस हजार सात सौ नौ एएनएम की भर्ती के लिए परीक्षा तिथि की घोषणा। बिहार तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा एएनएम अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी दी गई है। दरअसल आयोग की ओर से सात बटा दो हजार बाईस विज्ञापन के लिए परीक्षा की तिथि घोषित कर दी गई है, जिसके अनुसार इस परीक्षा का आयोजन पाँच, ग्यारह और बारह जनवरी 2024 को किया जाएगा। बता दें कि यह परीक्षा तीन पालियों में आयोजित की जाएगी। ऐसे में अब तक यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि किन अभ्यर्थियों की परीक्षा किस दिन किस सेंटर पर आयोजित की जाएगी, पर उम्मीद है कि बिहार तकनीकी सेवा आयोग के द्वारा जल्द ही पूरी जानकारी अभ्यर्थियों के लिए जारी कर दी जाएगी। मालूम हो कि परीक्षा कुल दस हजार सात सौ नौ पदों के लिए ली जाने वाली है। बताते चले कि पहले इन पदों के लिए मेधा सूची के आधार पर काउंसलिंग कर नियुक्ति करने की बात आयोग की ओर से कही गई थी, लेकिन राज्य सरकार की ओर से यह फैसला लिया गया कि अब इस तरह की स्थायी नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के जरिए होगी, न कि नंबर के आधार पर मेधा सूची बनाकर। चयनित शिक्षकों में छियानवे हजार ने स्कूलों को किया ज्वाइन। बीपीएससी शिक्षक भर्ती के पहले चरण के तहत जिन शिक्षकों का चयन किया गया था, उनमें से कई शिक्षक ऐसे हैं जिन्होंने स्कूलों को ज्वाइन ही नहीं किया है। दरअसल पहले चरण की परीक्षा से एक लाख से अधिक शिक्षकों की बहाली की गई थी, लेकिन पचहत्तर हजार से अधिक शिक्षकों के द्वारा स्कूल ज्वाइन ही नहीं किया गया। ऐसे में अब बिहार में छियानवे हजार शिक्षकों के द्वारा स्कूलों में पढ़ाना शुरू किया गया है। मालूम हो कि मिल रही जानकारी के अनुसार कई शिक्षक ऐसे हैं जो दूसरी जगह नौकरी करते हैं, जिस कारण ही वे बीपीएससी के द्वारा चयनित होने के बाद भी स्कूलों में अपने कार्य को शुरू नहीं कर पाए। वहीं दूसरी ओर बीते दिन से बीपीएससी शिक्षक भर्ती के दूसरे चरण की परीक्षा की भी शुरुआत हो गई है। बिहार कैडर के सभी आईएएस अफसर दे संपत्ति का ब्यौरा, राज्य सरकार का निर्देश। हर साल की तरह इस साल भी बिहार सरकार के द्वारा बिहार कैडर के सभी आईएएस अधिकारियों से उनकी संपत्ति का ब्यौरा मांगकर सार्वजनिक किया जाएगा। इसी के तहत बिहार सरकार की सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से बीते दिन राज्य के सभी आईएएस अधिकारियों से उनसे उनकी संपत्ति का ब्यौरा मांगा गया है। बता दें कि इसके लिए सरकार की ओर से सभी अधिकारियों को इकतीस दिसंबर दो हजार तेईस तक का समय दिया गया है। ऐसे में अब ये सभी अधिकारी अपनी संपत्ति की जानकारी निर्धारित तिथि तक ऑनलाइन समर्पित करने का काम करेंगे। मालूम हो कि बिहार सरकार की ओर से हर साल बिहार कैडर के आईएएस अधिकारी से लेकर आईपीएस अफसर, बिहार प्रशासनिक सेवा, पुलिस सेवा से लेकर अन्य सरकारी सेवकों की संपत्ति की जानकारी मांगी जाती है।
मिचौंग तूफान ने बदला बिहार का मौसम। बिहार में मिचौंग तूफान ने बड़ी तेजी से असर दिखाया है। बता दें कि मौसम विभाग के अनुसार अगले दो दिनों के बाद फिर से राज्य भर में न्यूनतम तापमान में गिरावट दर्ज की जा सकती है। मौसम विभाग के अनुसार 10 दिसंबर तक उत्तर भारत का मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन फिर 11 दिसंबर से एक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने से मौसम बदलेगा। पश्चिमी विक्षोभ का असर चार दिनों तक रहने का अनुमान है। राजधानी patna सहित प्रदेश के दक्षिणी भागों के कुछ स्थानों पर हल्की वर्षा व बूंदाबांदी की संभावना है। आंशिक रूप से बादल छाए रहने के साथ सुबह के समय अधिसंख्य भागों में धुंध का प्रभाव बना रहेगा। अड़तालीस घंटों बाद न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस की गिरावट आने के साथ ठंड में बढ़ोतरी की संभावना है। patna मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक 9 दिसंबर से बिहार का मौसम तेजी से बदल सकता है। अभी जो न्यूनतम तापमान 16 से 18 डिग्री के आसपास है, वो 9 दिसंबर को गिरकर 12 से 14 डिग्री सेल्सियस तक आ सकता है। यही नहीं, 10 दिसंबर को तापमान में और गिरावट की आशंका है और प्रदेश का न्यूनतम तापमान 10 से 12 डिग्री सेल्सियस तक आ सकता है। राज्य के 50 मदरसे का मान्यता हुआ रद्द। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव अब मदरसों के प्रति कड़ा रुख अपना रहे हैं। बता दें कि जांच में अनियमितता पाए जाने के बाद राज्य के कुल 50 मदरसों की मान्यता को रद्द कर दिया गया है। मालूम हो कि इन 50 मदरसों में सबसे ज्यादा मदरसे दरभंगा जिले के हैं, जहां कुल 32 मदरसों की मान्यता को रद्द की गई है। वहीं इन सबके अलावा विभाग के द्वारा इन मदरसों के मौलवियों की सैलरी पर भी रोक लगा दी गई है। इस संबंध में माध्यमिक शिक्षा के विशेष निदेशक सचिंद्र कुमार के द्वारा बिहार मदरसा शिक्षा बोर्ड के सचिव को पत्र भेज यह जानकारी दे दी गई है कि यह कार्रवाई उच्च न्यायालय के निर्देश पर गठित त्रिसदस्यीय समिति के प्रतिवेदन के आधार पर की गई है। बता दें कि राज्य के जिन जिलों के मदरसों की मान्यता को रद्द किया गया है, उनमें दरभंगा के अलावा kishanganj, पूर्वी चंपारण और samastipur के नाम शामिल हैं। मालूम हो कि समिति के द्वारा कुल 142 मदरसों की जांच की गई थी। नवादा में भारी मात्रा में शराब बरामद, दो कार और एक बाइक भी जब्त। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ हैं। ऐसे में इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से कई कोशिशें की जा रही हैं। इसी कड़ी में बिहार के नवादा जिले के हिसुआ थाना पुलिस के द्वारा गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी करते हुए 1720 लीटर देशी शराब और दो सौ सत्रह दशमलव तीन छह पाँच लीटर विदेशी शराब बरामद की गई है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा इस दौरान दो कार और एक बाइक को भी जब्त किया गया है और साथ ही तीन तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है। इस बारे में एसआई धनवीर कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि हमें गुप्त सूचना मिली थी कि शराब की तस्करी हो रही है। हमारी टीम ने इस जानकारी पर एक्शन लेते हुए तीन तस्करों को गिरफ्तार कर लिया है। उसके पास से 1720 लीटर देशी शराब और दो सौ सत्रह दशमलव तीन छह पाँच लीटर विदेशी शराब बरामद किए गए हैं। साथ ही दो कार और एक बाइक को भी जब्त किया गया है। फिलहाल टीम आगे की कार्रवाई कर रही है। Sonepur Mela में की गई थिएटर से लेकर डांसरों तक के कमरे की जांच। बीते दिन सुरक्षा के दृष्टि से बिहार की राजधानी patna से गई स्पेशल ब्रांच की टीम के द्वारा डॉग स्क्वाड के साथ मेले के चप्पे चप्पे की जांच की गई। बता दें कि इस दौरान टीम के द्वारा मेले में लगे तमाम स्टॉल के साथ थिएटर से लेकर दर्शक दरगाह तक, किचन से लेकर डांसरों तक के कमरे की जांच पड़ताल की गई। बता दें कि इस जांच में कोई भी सारण पुलिस का सदस्य शामिल नहीं है।
सभी सदस्य patna के स्पेशल ब्रांच के हैं। वहीं इस बारे में स्पेशल ब्रांच patna टीम के मनोज पांडे के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया कि सोनपुर मेले में हर जगह सुरक्षा जांच की गई है। हम लोग 24 घंटे जांच में लगे रहते हैं। थिएटर, मेला और ठेला सहित सभी जगहों पर चेक करते हैं। उन्होंने कहा कि हमारे साथ आई टीम जांच करने का काम कर रही है। स्पेशल ब्रांच patna की टीम है और इस जांच की रिपोर्ट हम लोग patna में देंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सोनपुर मेला की शुरुआत 25 नवंबर से हुई थी, जो कि 26 दिसंबर तक चलने वाली है। टॉपर घोटाले के आरोपी ने ईडी की जब्त संपत्ति कब्जा की। बिहार के vaishali जिला से एक अनोखा मामला सामने आया है, जहां ईडी के द्वारा जब्त की गई संपत्ति को किसी और के द्वारा कब्जा कर लिया गया है। बता दें कि इस मामले को लेकर ईडी के द्वारा बिहार पुलिस से गुहार लगाते हुए आवेदन दिया गया है। दरअसल vaishali जिले में स्थित विशुन राय कॉलेज और उस कॉलेज का प्रिंसिपल बच्चा राय के द्वारा बच्चों को अच्छे नंबर दिलाने के लिए और टॉपर बनाने के लिए सिंडिकेट चलाया जाता था। इस बात का खुलासा वर्ष 2016 में हुआ था, जिसके बाद एफआईआर होने के बाद बच्चा राय की गिरफ्तारी कर ली गई और साथ ही ईडी के द्वारा उसके कॉलेज समेत अन्य संपत्तियों को जब्त कर लिया गया था। लेकिन अब एक बार फिर से ईडी के असिस्टेंट डायरेक्टर राजीव रंजन के द्वारा बच्चा राय के खिलाफ भगवानपुर थाने में आवेदन देकर मुकदमा दर्ज कराया गया है, जिसके अनुसार ईडी द्वारा जब्त किए गए जमीनों को बच्चा राय के द्वारा दोबारा कब्जा में ले लिया गया है। शादी की सालगिरह पर देश के सबसे खास मंदिर में पूजा करने जाएंगे तेजस्वी यादव। 9 दिसंबर को बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव अपनी शादी की दूसरी सालगिरह मनाने वाले हैं। बता दें कि इनकी शादी 9 दिसंबर को वर्ष 2021 में हुई थी। ऐसे में वह अपनी शादी की दूसरी सालगिरह बेहद ही खास तरीके से मनाने वाले हैं। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार तेजस्वी यादव अपने पूरे परिवार के साथ अपनी शादी की सालगिरह पर तिरुमला तिरुपति जा रहे हैं, जहां वे भगवान वेंकटेश की पूजा अर्चना कर उनका आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। मालूम हो कि तिरुमला तिरुपति देव स्थानम देश के सबसे अमीर मंदिरों में से एक है। यहाँ भगवान विष्णु के वेंकटेश रूप की पूजा होती है। यहाँ प्रतिदिन हजारों की संख्या में भक्त पूजा पाठ करने के लिए पहुंचते हैं। ऐसे में इस बार तेजस्वी यादव भी यहाँ पहुंचने वाले हैं। बता दें कि तेजस्वी यादव की शादी रेचल उर्फ राजश्री से देश की राजधानी दिल्ली में हुई थी। चार करोड़ लोगों के बिहार छोड़कर जाने पर बीजेपी सांसद ने नीतीश सरकार की लगाई क्लास। बीते दिन संसद के सत्र में बिहार के प्रवासी मजदूरों के मुद्दे को लेकर सारण से बीजेपी के सांसद राजीव प्रताप रूडी के द्वारा बिहार सरकार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि मुझे इस बात का दुख है कि देश में कहीं भी घटना हो उसमें बिहार का मजदूर ही मरता है। बिहार की सरकार ने जातीय गणना के आधार पर सिर्फ वोट की राजनीति की है। उन्होंने कहा कि आज अगर पुणे में स्लैब गिरता है तो उसमें मरने वाला मजदूर बिहारी है। बेंगलुरु के सेप्टिक टैंक में सफाई करने वाला मजदूर भी बिहारी है। दिल्ली की मंडी में आग लगती है और छत्तीस लोग मर जाते हैं, वो मजदूर बिहारी हैं। पंजाब के खेतों में काम करने वाला मजदूर भी बिहारी है। मैं इसलिए इस विषय को उठा रहा हूं ताकि पूरे सदन की संवेदना होगी। आज सच यह है कि बिहारी तो आगे है लेकिन बिहार पिछड़ा है, आखिर ये क्यों है? उन्होंने कहा कि बिहार की चौदह करोड़ की आबादी में से चार करोड़ लोग राज्य के बाहर जाकर काम कमा रहे हैं। अब इन चार करोड़ लोगों में से तीन करोड़ लोग ऐसे हैं जिनकी जातीय गणना करवाई जाती है।
दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टीम इंडिया के गेम प्लान को बताया राहुल द्रविड़ ने। 10 दिसंबर से दक्षिण अफ्रीका और टीम इंडिया के बीच टी ट्वेंटी सीरीज की शुरुआत होने वाली है। इसके बाद 17 दिसंबर से वनडे और 26 दिसंबर से टेस्ट सीरीज खेली जाएगी। ऐसे में अब दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टीम इंडिया के गेम प्लान को लेकर टीम के हेड कोच राहुल द्रविड़ के द्वारा Star Sports follow the blues live में बात करते हुए जानकारी दी गई। उन्होंने कहा कि यह एक मुश्किल दौर होगा। आंकड़े गवाह हैं कि बल्लेबाजी के लिए यह एक चुनौतीपूर्ण जगह जरूर होगी। उन्होंने कहा कि बल्लेबाजी के लिए दक्षिण अफ्रीका खासतौर से सेंचुरियन और जोहान्सबर्ग काफी मुश्किल स्थान में से एक है। विकेट के भी अक्सर बदलाव देखने को मिलते हैं, जो काफी कभी धीमा और सूखा रहता है। हर बल्लेबाज के पास एक गेम प्लान होगा कि वे किस तैयारी के साथ खेलना चाहते हैं, वे इसके लिए कैसे प्रैक्टिस कर रहे हैं, यह इस पर काफी निर्भर करता है। उन्होंने कहा कि बल्लेबाजों को इस बारे में काफी स्पष्ट रहना होगा कि इस पिच पर क्या चीज काम करती है और फिर इसे अपने गेम में लाने की कोशिश करें। अगर बल्लेबाज वहां जल्दी आउट हो गए तो काफी दबाव बनने लगता है। हम विकेट पर सेट होने की कोशिश करेंगे जिससे मैच विनिंग पारी खेल सके। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। भारत की पारंपरिक जैव संपदा नीम, हल्दी और जामुन के बाद गौमूत्र को 2002 में संयुक्त राज्य अमेरिका ने पेटेंट किया। वसुंधरा राजे 2003 में सिंधिया राजस्थान के मुख्यमंत्री पद पर आसीन हुई। उमा भारती 2003 में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री पद पर आसीन। मराठा साम्राज्य का प्रसिद्ध पेशवा बालाजी बाजीराव का जन्म 1721 में हुआ। महान उदारवादी नेता तेज बहादुर सप्रू का जन्म 1875 में हुआ। प्रसिद्ध मराठी विद्वान नारायण शास्त्री मराठे का जन्म 1877 में हुआ। हिंदी जगत के कवि, गद्यकार और अद्वितीय वक्ता बालकृष्ण शर्मा नवीन का जन्म अठारह सौ सत्तानवे में हुआ। भारत के प्रसिद्ध शास्त्रीय नर्तक भारत के प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य के नर्तक, नृत्य निर्देशक और बैले निर्माता उदय शंकर का जन्म 1900 में हुआ। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी, पत्रकार, सामाजिक कार्यकर्ता तथा सांसद अमरनाथ विद्यालंकार का जन्म 1901 में हुआ। पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल का जन्म 1927 में हुआ। भारतीय अभिनेता धर्मेंद्र का जन्म 1935 में हुआ। भारतीय अभिनेत्री शर्मिला टैगोर का जन्म 1944 में हुआ। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के महान क्रांतिकारी भाई परमानंद का निधन उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ। जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में विद्यार्थियों के बीच लोकप्रिय रहे जनकवि रमाशंकर यादव विद्रोही का निधन 2015 में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री कार्यालय में तोड़फोड़ के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे प्रधानमंत्री कार्यालय में तोड़फोड़ के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने ट्वीट में लिखा है कि वीडियो में दावा किया गया है कि प्रधानमंत्री कार्यालय में तोड़फोड़ हुई है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है, कृपया ऐसे वीडियो साझा करने से बचें जो वास्तविक या सटीक नहीं है। क्यूआर कोड करते हैं स्कैन तो रहे सावधान। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो क्यूआर कोड स्कैन करते हैं तो आपको बहुत ही सावधान रहने की जरूरत है। दरअसल इन दिनों क्यूआर कोड को स्कैन करने पर भी लोग ठगी के शिकार हो रहे हैं। ऐसे में हमें इन बातों को ध्यान रखना जरूरी है कि क्यूआर कोड का इस्तेमाल केवल पैसे भेजने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, न कि पैसे प्राप्त करने के लिए। वहीं इसके अलावा आप क्यूआर कोड और फेक वेबसाइट की पहचान एक और तरीके से कर सकते हैं। बता दें कि अगर किसी वेबसाइट की शुरुआत H T T P S colon slash slash से शुरू नहीं हो रही और वेबसाइट के नाम में कोई स्पेलिंग मिस्टेक है, आप समझ लीजिए कि ये फेक वेबसाइट है। वहीं क्यूआर घोटाले से बचने के लिए अजनबियों के साथ यूपीआई आईडी साझा न करें और बैंक विवरण शेयर न करें। इसके अलावा ऑनलाइन लेन देन वेरीफाई करें और संदिग्ध क्यूआर कोड से सावधान बरतें। मालूम हो कि इस तरह के स्कैम को आमतौर पर फिशिंग साइटों के जरिए अंजाम दिया जाता है। राशन कार्ड धारक इस दिन तक हर हाल में करवा ले आधार सीडिंग। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत बीपीएल परिवारों को सरकार जनवितरण प्रणाली के माध्यम से हर महीने मुफ्त में दिए जाने वाले अनाज का लाभ उठा रहे हैं, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि ऐसे लाभुकों के लिए सरकार के द्वारा निर्देश दिया जा चुका है कि राशन कार्ड में जितने भी सदस्यों के नाम हैं उन सभी का आधार सीडिंग कराना अनिवार्य है। ऐसे में वो लोग जिनका अब तक आधार सीडिंग नहीं हो पाया है उनके पास इस काम को पूरा करने का अंतिम मौका है। दरअसल सरकार की ओर से इस कार्य को पूरा करने के लिए अंतिम मौका इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस तक का दिया गया है। वहीं वैसे लोग जो इकतीस दिसंबर 2023 तक भी अपना आधार सीडिंग नहीं करवा पाते हैं तो उन्हें राशन से वंचित होना पड़ सकता है। इसलिए अपने जनवितरण विक्रेता के यहाँ पहुंचकर ई पी ओ एस मशीन के माध्यम से अपना आधार सीडिंग जरूर करा ले। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कौन दुनिया का आठवां अजूबा बना है? ऑप्शन ए कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर, option B Eiffel Tower, option C Konark का सूर्य मंदिर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कंबोडिया का अंकोर वाट मंदिर। अगला सवाल, हाल ही में किसको मुंबई उत्सव की सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया है? Option A Mukesh Ambani, option B Aditya Birla, option C Anand Mahindra, option D Shiv Nadar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आनंद महिंद्रा। अगला सवाल, हाल ही में इंडियन प्रीमियर लीग 2024 के लिए किसको गुजरात टाइटंस का कप्तान बनाया गया है? Option A Ishan Kishan, option B Mohammed Shami, option D Shubman Gill, option D Surya Kumar Yadav. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी शुभमन गिल। अगला सवाल, बिहार के राजवंशों और राजाओं के मिलान में कौन सा सही नहीं है? ऑप्शन ए हर्यक वंश अजातशत्रु, ऑप्शन बी शिशुनाग वंश कालाशोक, ऑप्शन सी नंद वंश बिंबिसार, ऑप्शन डी मौर्य वंश बिंदुसार।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नंदवंश बिंबिसार। अगला सवाल, पाल वंश के बाद बिहार में बारहवीं सदी में किसका राज्य रहा? ऑप्शन ए नुहानी वंश, ऑप्शन बी खिलजी वंश, ऑप्शन सी गुढ़वाल वंश, ऑप्शन डी तुगलक वंश। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गुढ़वाल वंश। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रजवान परवीन, अनवर करीम खान, विवेक मिश्रा, नुनू गोलू कुमार, अतीक खान, सुजीत गोप, राजीव कुमार, रवि कुमार राम, रंजीत मिश्रा, प्रहलाद कुमार, अरसद अंसारी, रूपा कुमारी, राम नारायण, मोहम्मद शकीर हुसैन, सदुल्लाह पलवी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, मिचौंग तूफान से आपके क्षेत्र के मौसम पर क्या प्रभाव पड़ा है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार की तमाम खबरों के साथ बने रहे, देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।